तो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? आज की इस वीडियो हम पढ़ने वाले हैं, आज हम बेसिकली एक प्रॉब्लम के ऊपर बात करेंगे। और प्रॉब्लम ये कि एक बच्चे का मैसेज आया था और उस बच्चे ने बताया कि भैया जो हमारे sumita arora के, जो हमारी क्लास ट्वेल्थ की बुक है, और तो ये क्लास ट्वेल्थ के लिए और क्लास इलेवन दोनों के लिए एप्लीकेबल होता है कि भैया जो क्लास ट्वेल्थ की ये बुक है sumita arora, ठीक है, computer science की, अब इसके जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं, कौन से एक्सरसाइज वाले जो क्वेश्चंस हैं वो हमसे सॉल्व नहीं हो रहे हैं, ठीक है, ये हमारी समस्या है। मैंने कहा ठीक है, तो आज हम इसी की आज हम इसी वीडियो को में बात करेंगे, इसका सॉल्यूशन ढूंढते हैं और इसका जो एग्जैक्ट सॉल्यूशन हो सकता है, क्या क्या इशू है जिस वजह से आप क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पा रहे हो। तो देखो, शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता देता हूँ, मेरा नाम vishal kumar है और मैं इस चैनल पर आप सभी को क्लास इलेवन और ट्वेल्थ computer science साथ में बोर्ड्स के लिए आपको टिप्स एंड ट्रिक्स इस चैनल पर शेयर करता हूं। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर देना। अब देखो, सबसे पहला जो इशू क्या है, सबसे पहला जो मेजर इशू है वो ये है कि आपको जो टॉपिक है, आपको टॉपिक में डाउट। अब भैया ऐसा क्यों है? देखो, अगर आपको टॉपिक में डाउट है यानी कि आपका जो कंसेप्ट है, आपका जो कंसेप्ट है वो आपको क्लियर नहीं है। अगर आपको अपना कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा, यूजुअली होता क्या है देखो कि अगर जैसे हम मैथ, जैसे सिंपली हम देखा जाए तो हम हम कोई एक सिंपल कंसेप्ट पढ़ते हैं, हमने एक बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट पढ़ा अपनी बुक में, थ्योरी में। अब जब उसके एक्सरसाइज में आप जाओगे तो जो सवाल होंगे वो थोड़े से मैनिपुलेट करके होंगे, कुछ इसमें अलग, थोड़ा सा आपको और सोचना पड़ेगा, ठीक है। अब सोचने के लिए ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका जो ये सिंपल सा कंसेप्ट है, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर होगा तभी आप क्या कर पाओगे, तभी तो आप उसमें थोड़ा सा मैनिपुलेशन कर पाओगे। बात समझ रहे हो? हाँ भैया, चलो ये बात समझ में आ गई। अब दूसरी जो चीज़ है वो है लॉजिक बिल्डिंग। अब ये लॉजिक बिल्डिंग क्या है, जैसा कि मैंने उस बच्चे को कमेंट करके बताया था कि आपको लॉजिक बिल्डिंग पर काम करना है। अब ये लॉजिक बिल्डिंग बड़े ही ध्यान से समझ लो, अगर आपका बेसिक्स अच्छे हैं, अगर आपके टॉपिक क्लियर हैं, आपको कोई डाउट नहीं है, तो आपकी समस्या आ रही है लॉजिक बिल्डिंग में। अब भैया वो क्या है, तो लॉजिक बिल्डिंग देखो मैं एग्जांपल से समझते हैं। मान लेता हूं कि मुझे एक प्रोग्राम बनाना है दो नंबर का, ठीक है, सिंपल। मेरा जो प्रोग्राम बनाने का काम है, इस बार मुझे क्वेश्चन है कि हमें प्रोग्राम लिखना है और इसके अंदर हमको क्या करना है, एडिशन ऑफ, बिल्कुल simple basic addition of two number करना है।
क्या करना है, एडिशन ऑफ टू नंबर करना है। अब दो नंबर का एडिशन करने के लिए अब यहां से शुरू होता है देखो क्या, लॉजिक बिल्डिंग, जिसको अगर आपने क्लास इलेवेंथ में एक चैप्टर था आपका, चैप्टर नंबर फोर, फोर या फाइव में से एक चैप्टर है, सॉरी चैप्टर नंबर फाइव है, अगर आपने वो पढ़ा है ना तो आपको यहाँ दिक्कत नहीं होती, बट कोई नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। देखो सबसे पहले हम कैसे अपना कोड जो है, अपने जो प्रोग्रामिंग का कोड है वो कैसे लिखा जाता है। कोड लिखने से पहले हमको सूडो कोड पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? सूडो कोड। अब सूडो कोड और एल्गोरिदम, अरे भैया आप ये क्या कह रहे हो? देखो बात क्या है कि वो कोड हमारा कैसे काम करेगा और हम उससे क्या करवाना चाहते हैं, ये मैं चीज़ें बता रहा हूँ। और ये क्या है बेसिकली, ये बहुत ही सिंपल एग्जांपल समझा रहा हूँ आप लोगों को। हमें उसका सूडो कोड पता होना चाहिए। अब सूडो कोड क्या होता है? सूडो कोड बेसिकली होता है, देखो मैं आपको लिख के बताता हूँ। सूडो कोड का मतलब होता है कि कैसे कैसे प्रोग्राम हमारा काम करेगा, बट ये बहुत छोटा सा प्रोग्राम हमने एग्जाम्पल के लिए लिया है तो इसमें सूडो कोड काम नहीं करेगा, ठीक है। अब देखो सूडो कोड हम लिख भी सकते हैं बट वो आपके लिए एक्स्ट्रा पड़ जाएगा। तो हमें करना क्या है, हमें ये समझना है देखो कि हमको इनपुट क्या चाहिए, सबसे बेसिक चीज, ठीक है। बिल्कुल बच्चों वाले तरीके से समझाता हूं मैं आपको कि हमें इनपुट क्या चाहिए इस प्रोग्राम को बनाने के लिए, ठीक है। अब इस प्रोग्राम को बनाने के लिए हमें एडिशन कराना है और दो नंबर का कराना है, ठीक है, दो नंबर का। तो दो नंबर हमारे पास, हमको वो दो नंबर चाहिए ना, तो बेसिकली हमें क्या चाहिए, वेरिएबल, या हम कह सकते हैं दो नंबर चाहिए हमको। तो अब वो दो नंबर के लिए हमें वेरिएबल वन और वेरिएबल टू की जरूरत पड़ेगी, वेरिएबल वन और वेरिएबल टू, इतनी रिक्वायरमेंट हमारी यूजर के एंड से है, ठीक है। इनपुट का मतलब होता है जो हमको यूजर के एंड से रिक्वायरमेंट है उसको हम इनपुट में ले लेते हैं, ठीक है। और हमको एक और चीज लिख लेनी है साइड से, देखना है कि हमको आउटपुट क्या है, यानी कि हमको इस प्रोग्राम से प्रोग्राम बनाना क्यों है, हमको बनाना है एडिशन का, किसका, एडिशन का। तो हमको इन दो नंबर का एडिशन कराना है, ठीक है, वेरिएबल वन प्लस वेरिएबल टू, यही हमारा प्रोग्राम का मेन मोटिव है। अब जैसे आपको ये समझ में आ गया वैसे ही आपको बस प्रोग्राम लिखना है। आपको सिंपली क्या करना है, सबसे पहले एक वेरिएबल वन वेरिएबल टू इस तरीके से अगर हम ले लेंगे नंबर वन और उसमें हम दिखाएंगे इस तरीके से इनपुट और अपना जो मैसेज है वो दे देंगे यहाँ पर, तो नंबर वन आ जाएगा। फिर यहाँ से नंबर टू ले लेंगे ठीक है, इस तरीके से, और फिर हम उनको ऐड करा देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये दो बेसिक चीजें हैं। और तीसरी चीज ये हो सकती है यार कि वो अप्रोच, देखो हो सकता है आपको ये बिल्कुल बेसिक चीज आ रही हो, देखो अगर आप ये वाली चीज लगाओगे ना नंबर टू, तो आपका सारा समस्या यहीं खत्म हो जाएगी। बट फिर भी अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आपको वापस नंबर वन पे जाना है, यानी कोई ना कोई आपका डाउट जो वो बचा हुआ है, या फिर अगर आपको वो सवाल तब भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप एक सवाल का सॉल्यूशन देख के, एक सवाल का आप सॉल्यूशन देख के उसकी जो अप्रोच है, उसकी जो अप्रोच है आप उसको समझ लीजिए, वहां से आपके जो सारे के सारे सवाल हैं वो बहुत अच्छे से सॉल्व हो जाएंगे इस तरीके से। तो उम्मीद करता हूं कि आज की इस छोटी सी वीडियो में मैंने आपका जो डाउट था उसको कवर करा है। और अगर आप लोगों को ऐसे मेरे चैनल पर जो वीडियोस हैं वो पसंद आ रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, साथ में अपने दोस्तों से शेयर करना मत भूलें।